अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Tere Bin. जहां पर ये ड्रामा इतना ज़बरदस्त है, वहां पर इसका ओएसटी भी तो कमाल का है। ओएसटी पर जब ये सीन्स मैच करते हैं तो बहुत ही ज़बरदस्त लगते हैं। अब जो आने वाली अगली एपिसोड है उस पर ये बोल तो बहुत ही मैच करते हैं। तुझ पर होगा कोई सितम तो तब तू जानेगी, चीरेगा दिल जब कोई गम तो तब तू मानेगी, शीशे की तरह मैं तेरे भरम को तोड़ डालूंगा। फ्रेंड्स, अब यही सब कुछ तो अगले एपिसोड में होने वाला है। यहाँ पर मीरब जैसे ही तैयार होती है तो मुर्तसिम तो उसे देखता ही रह जाता है, उसके हुस्न के कसीदे पढ़ने शुरू कर देता है। तभी मीरब कहने लगी, खूब नीयत समझ रही हूँ मैं तुम्हारी। मुर्तसिम कहने लगता है, तो क्या गलत ही क्या है, शौहर हूँ तुम्हारा। लेकिन अब मीरब भी कह देती है, ये सब कुछ इस जन्म में तो मुमकिन नहीं कि तुम्हारी ख्वाहिशात मैं पूरी कर सकूँ। ऐसे में मीरब तो खूब चाहती है कि मुर्तसिम की ख्वाहिशात पूरी हो सकें, लेकिन मीरब भी अपने कॉन्ट्रैक्ट के हाथों मजबूर है कि अब उसके सामने अपनी अना को तोड़ नहीं सकती। लेकिन आहिस्ता ही आहिस्ता ये मीरब भी तो तोड़ेगी अपनी अना को, क्योंकि यहाँ पर जो शीशे की तरह मैं तेरे भरम तोड़ डालूंगा, ये ओएसटी बहुत मैच करने वाला है आज की एपिसोड में, क्योंकि मीरब जो हमेशा चट्टान बनकर मर्दों के सामने खड़ी रहती है, आज मर्द इसे झुका देंगे। इसे समझ आ जाएगी कि औरत किस कदर कमज़ोर है और मर्द कितना ताकतवर है। यहाँ पर इस माशरे में जीने के लिए मर्द के सहारे की ज़रूरत ज़रूर पड़ती है। जैसे ही मुर्तसिम इसे ज़मीनों पर लेकर जाता है और उसे कहने लगा, गाड़ी से बाहर मत निकलना, थोड़ा सा मुझे काम है, मैं अभी आता हूँ। लेकिन मीरब भला मुर्तसिम की बात क्यों मानेगी। जैसे ही मुर्तसिम गाड़ी से बाहर निकलता है, मीरब भी एक बकरी का बच्चा देख लेती है और उसके साथ खेलने लगती है कि खेलते खेलते दूर निकल जाती है। वहाँ पर मुर्तसिम के दुश्मन खड़े हैं जो कि शिकार करने आए हैं और जैसे ही मीरब को यहाँ पर देखते हैं तो उनकी तो लॉटरी ही निकल आई कि इतना ज़बरदस्त शिकार उन्होंने कभी सोचा ही नहीं था कि उस खानदान का खान खानदान का शिकार उन्हें इस तरीके से भी मिल जाएगा। शिकार करने के लिए मुलाजिम जैसे ही गन निकालता है तो मीरब गन की आवाज़ सुनकर डर जाती है। ऐसे में वो बहुत मुमकिन है कहीं छुप जाएगी, लेकिन अब ये लोग मीरब को किडनैप कर लेंगे। अब मुर्तसिम मीरब को ढूंढते ढूंढते दिन से रात हो गई, लेकिन मीरब का कहीं पता नहीं। रात को जब टॉर्च लाइट में मीरब को ढूंढने लगा तो अब तो उसकी इंतहा ही हो गई। ज़ोर ज़ोर से जो मीरब मीरब आवाज़ें देने लगता है तो बहुत मुमकिन है मलिक मुख्तार का ये बेटा मीरब को किडनैप करके अपनी हवेली ले गया है। और मुर्तसिम का तो यहाँ पर बहुत ही बुरा हाल है। ये तो वही बात हुई, तुझ पर होगा कोई सितम तो तब तू जानेगी, चीरेगा दिल जब कोई गम तो तब तू मानेगी। अब मीरब को मुर्तसिम का एहसास हो ही जाएगा कि एक कमरे में रहते हुए भी उसने उसको कभी छुआ तक नहीं, उसने कभी उस पर बुरी नज़र नहीं रखी, हालांकि वो भी मर्द है। और अब जब इन मर्दों के दरमियान में आई है तो अपनी इज़्ज़त को गैर महफूज समझती है, क्योंकि ये मर्द नहीं इस माशरे के दरिंदे हैं जो कि इसको नोच खाएंगे।
अब वो मुर्तसिम से यही तो डिमांड करेंगे, हमारी बीवी हमारे कब्ज़े में है और हम इसकी इज़्ज़त के साथ भी खेल जाएंगे, इसलिए हमारी शराइत को मानो।
कि तुम
और शराइत को मनवाते हुए वो बहुत भारी कोई कीमत कहेंगे या फिर ज़मीन का मुतालबा करेंगे, जो कि मुर्तसिम नहीं मान सकता। इसी दौरान ही लड़ाई होगी और लड़ाई में ही मुर्तसिम से उनके ख़ानदान का कोई बंदा मर जाएगा। और खान ख़ानदान में रवाज है, जब एक साइड से कोई बंदा मर जाता है फिर अपने घर की बेटी को उनके ख़ानदान में बदले के तौर पर भेजा जाता है।
तो
अब ये मरियम मीरब की इज़्ज़त बचाते हुए जो मुर्तसिम से उनके ख़ानदान का कोई बंदा मर जाएगा तो फिर मरियम ही तो कुर्बानी का बकरा बनेगी। मरियम मलिक मुख्तार के इसी बेटे से ब्याह दी जाएगी जो कि बदले में जाएगी। तो फ्रेंड्स, ओवरऑल ये ड्रामा बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही ज़बरदस्त होता जा रहा है। ज़बरदस्त तो पहले ही था, अब तो और भी ज़्यादा हो गया। आपको ये सब ट्विस्ट एंड टर्न्स कैसे लग रहे हैं ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा। मज़ीद वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल का नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो बहुत आसानी से देख सकें। अल्लाह हाफिज़।